नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। आज से ठीक 48 साल पहले 25 जून 1975, 1975 की 25 जून की वो रात जब इंदिरा गांधी ने तब के राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद से एक अध्यादेश पर, एक नोटिफिकेशन पर सिग्नेचर कराए और खुद इंदिरा गांधी ने ही उसका ऐलान भी किया कि राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद ने देश पर इमरजेंसी लगा दी है या इमरजेंसी की घोषणा कर दी है। और इमरजेंसी के जो वो काले दिन थे, करीब करीब 20 महीने के, वो तारीखें भी मेरे पास है। 25 जून 1975 को लगाई गई और 21 मार्च 1977 को हटाई गई। लेकिन इस बीच का जो कालखंड था वो एक तरीके से हमारे लोकतंत्र पर किसी काले धब्बे से कम नहीं है। नागरिकों के जो मौलिक अधिकार थे वो छीन लिए गए थे। किसी को बोलने की अनुमति नहीं थी, लिखने की अनुमति नहीं थी, यहाँ तक कि गायकों पर प्रतिबंध लगा दिए गए थे, जनसभाओं पर प्रतिबंध लगा दिए गए थे। अटल बिहारी वाजपेयी, लाल कृष्ण आडवाणी से लेकर के जयप्रकाश नारायण, चौधरी चरण सिंह और तमाम विपक्ष के जो दिग्गज थे, जो महापुरुष थे, उनको रातों रात उठा करके गिरफ्तार करके जेलों में डाल दिया गया था। और इस एरा में करीब 1.5 लाख के आसपास लोगों को जेलों में ठूंसा गया, यानी पूरे देश को एक तरीके से जेल खाने में तब्दील कर दिया गया था। और शायद इमरजेंसी उठाई भी नहीं जाती अगर ब्रिटिश अखबारों में ये छपना ना शुरू होता कि नेहरू की बेटी ने देश में लोकतंत्र खत्म कर दिया, उसकी हत्या कर दी और आपातकाल थोप दिया मीसा के तहत। यहाँ तक के जो जुडिशियरी थी, क्योंकि जो गिरफ्तार किए जा रहे थे उनकी अदालतों में सुनवाई भी नहीं हो सकती थी। देश में जो एक माहौल क्रिएट किया गया, ये क्यों किया गया? ऐसी कौन सी आफत आ गई थी कि इमरजेंसी लगा दी गई और जो एक, जो कभी नहीं हुआ 1947 से 1975 के बीच कभी नहीं हुआ। जो आपातकाल लगता था वो युद्ध के समय अलग तरीके से लगता था, लेकिन 1975 में इंदिरा गांधी ने अपनी कुर्सी बचाने के लिए, अपनी सत्ता बचाने के लिए देश के नागरिकों पर इमरजेंसी थोप दी, उनके मौलिक अधिकार, उनके मूल अधिकारों को छीन लिया, तरह-तरह की ज्यादतियां हुई। इसके बहुत सारे पहलू हैं और उन पर चर्चा करना बहुत जरूरी है। मैं संक्षेप में आपको बता दूं कि इमरजेंसी क्यों लगी थी। 1971 में कांग्रेस पार्टी को तीन सौ बावन लोकसभा सीटें मिली थी। तीन सौ बावन सीटों का मतलब ये है कि ह्यूज मैंडेट था। खुद इंदिरा गांधी भी रायबरेली से एक लाख से अधिक मतों से जीती थी। जो सेकंड नंबर पर रहे थे राजनारायण, उन्होंने इसको अदालत में चैलेंज किया कि इंदिरा गांधी ने जीतने के लिए गलत तरीकों का इस्तेमाल किया। और मेरे साथ जो खास मेहमान जुड़ने वाले हैं वो भी सिन्हा साहब हैं, और जिन्होंने फैसला सुनाया था इलाहाबाद हाई कोर्ट में वो भी जगमोहन लाल सिन्हा थे, जस्टिस जगमोहन लाल सिन्हा। उन पर तरह तरह के प्रेशर थे। उस समय के जो चीफ जस्टिस थे इलाहाबाद हाई कोर्ट के, उन पर भी प्रेशर बनाया गया कि फैसला टाल दिया जाए। एक सेक्रेटरी इलाहाबाद भेज दिए गए थे, जो उनके स्टेनो थे उनको कहीं गायब कर दिया गया ताकि 12 जून को वो फैसला ना सुना सके। इसके बावजूद जस्टिस जगमोहन लाल सिन्हा अपने इरादे से टस से मस नहीं हुए और उन्होंने उनके चुनाव को रद्द कर दिया, खारिज कर दिया और इंदिरा गांधी को दो आरोपों में दोषी ठहराते हुए अगले छह साल के लिए किसी भी तरह का चुनाव लड़ने पर उन पर पाबंदी लगा दी। और इसके बाद, इसके तेरह दिन बाद 25 जून को इंदिरा गांधी ने देश पर इमरजेंसी थोप दी। तो चलिए सीधे जुड़ते हैं Major Gen S P Sinha साहब के साथ और इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। सिन्हा साहब, बहुत स्वागत है आपका, नमस्कार।
जय हिंद, जय हिंद और भारत माता की जय।
जी, भारत माता की जय। सिन्हा साहब, मैं तो सबसे पहला सवाल यही आपसे जानना चाहता हूं, जिसको हम काला अध्याय मानते हैं इस लोकतांत्रिक देश की राजनीति का, और आज भारतीय जनता पार्टी काला दिवस भी मना रही है। इमरजेंसी जिस दिन लगाई गई थी इस दिन को प्रधानमंत्री से लेकर के अमित शाह के, राजनाथ सिंह के, जेपी नड्डा के, बहुत सारे लोगों के बयान भी आए हैं।
इमरजेंसी इंदिरा गांधी को क्यों लगानी पड़ी, थोड़ा सा इस पर प्रकाश डालिए। क्या और कोई रास्ते नहीं थे उनके सामने?
देखिए ओंकार जी, पहली बात तो यह है कि इमरजेंसी जो 1975 में इंदिरा जी ने लगाया था, नाइट ऑफ 25 और 26 जून, ये हिंदुस्तान के प्रजातंत्र के इतिहास में एक बहुत बड़ा कलंक है, काला धब्बा है, जिसको लोग कहते हैं कि समय के साथ घाव भर जाता है, लेकिन ये कलंक ऐसा है ये कभी नहीं धुल सकता। ये कांग्रेस के चाल और चरित्र और उसके सोच पे एक बहुत बड़ा दाग है, काला दाग है, और कांग्रेस इस काले दाग से छुप नहीं सकता, बच नहीं सकता। सबसे बड़ी बात है कि ओंकार जी, किस देशवासियों के मन में एक प्रश्न उठना स्वाभाविक है कि जो इंदिरा गांधी 1971 में अपने लोकप्रियता की ऊंचाइयों को में उछाल ले रही थी, अचानक चार साल के अंदर ऐसा क्या हुआ कि उसको इमरजेंसी डिक्लेयर करना पड़ा। और जैसा आपने कहा था तीन सौ बावन सीट के साथ वो आई थी, और 71 वॉर के बाद तो वो तो कोई कहता था दुर्गा है, कोई पता नहीं क्या, उस उनके प्रशंसा में तो फुलझड़ियां बहती थी। तो ऐसा क्या हुआ, मैं बताता हूं जो मुख्य कारण है। पहला कि जिस तरह से बांग्लादेशी रिफ्यूजीज हिंदुस्तान के अंदर आए, वो आर्थिक दृष्टिकोण से हमारे लिए बहुत अभिशाप था। उसके बाद ड्राउट्स हो गया, ड्राउट्स के बाद आर्थिक व्यवस्था हिंदुस्तान की पूरी तरह से गड़बड़ा गई, खाने का शॉर्टेज हो गया, इन्फ्लेशन, महंगाई बहुत ज्यादा उसमें इजाफा हुआ, बेरोजगारी होने लग गई और भ्रष्टाचार मतलब चरम सीमा तक क्रॉस कर गई। ये सच है कि लाल बहादुर शास्त्री जी तक हिंदुस्तान के पॉलिटिक्स में थोड़ा मोड़ा भ्रष्टाचार तो था। पे इंदिरा ने इंस्टीट्यूलाइज किया ये भ्रष्टाचार को, वो हिंदू के सिस्टम को पूरी तरह से ध्वस्त कर दिया और वो मनी पावर में, पॉलिटिक्स थ्रू मनी पावर में विश्वास करने लग गई। कई दे, देश के कई क्षेत्रों में राइट्स होने शुरू हो गए। तो ये सब का अंजाम ये हुआ कि गुजरात के स्टूडेंट्स ने विद्रोह करना शुरू किया और उन्होंने नव निर्माण आंदोलन को जन्म दिया और ये नव गुजरात से शुरू हुआ और ये बिहार में पहुंचा। एक बहुत महत्वपूर्ण तिथि है जो उस सीक्वेंस बताएगा कि ये समस्या शुरू क्यों हुई। इंदिरा जी ने फर्स्ट अप्रैल 1974 को भुवनेश्वर में कहा कि कुछ लोग जो हैं वो दूसरों के पैसे पे जी रहे हैं और वो राष्ट्र के लिए खतरा है। उनका इशारा बाबू जयप्रकाश नारायण जी की तरफ था। बाबू जयप्रकाश नारायण जी बहुत आहत हुए और उन्होंने कहा कि मैं चुप नहीं रहूंगा। उन्होंने इंदिरा को चिट्ठी लिखा और पहले वो इंदिरा को इंदु कह के संबोधित करते थे, लेकिन इस चिट्ठी में ने उन्होंने अपना टोन संबोधन करने का जो होता है चीज, उसको बदल दिया और इंदिरा जी, माननीय इंदिरा जी करके उनको एड्रेस किया। इसका मतलब है कि दरार काफी बढ़ चुका था। और उन्होंने जब इंदिरा जी ने कहा कि आप तो मेरे पिताजी के बहुत क्लोज थे, हम भी आपका बहुत सम्मान करते हैं, आदर करते हैं, हमारी तो बहुत नजदीकियां हैं, मेरा ख्याल है जो मैं फर्स्ट अप्रैल चौहत्तर को कुछ बोला बोली मैंने भुवनेश्वर में, वो थोड़ा सा हो सकता है कि आपको समझने में गलती होगी, मेरा इरादा ऐसा नहीं था। मतलब वो रिट्रेस कर रही थी, वो लॉस्ट ग्राउंड को कवर करने की कोशिश कर रही थी। लेकिन जयप्रकाश बाबू, जेपी बाबू इससे प्रभावित नहीं हुए। उन्होंने बहुत बढ़िया एक्सप्लेनेशन दिया कि क्यों इंदिरा और उनके बीच में दरार हो रहा है। उसके बाद सात जून चौहत्तर को जयप्रकाश नारायण जी ने सत्याग्रह लॉन्च किया और उसका नाम दिया संपूर्ण क्रांति। संपूर्ण क्रांति। फर्स्ट अगस्त को 74 को उन्होंने कहा कि जब सरकार इतनी भ्रष्ट है और राष्ट्रहित और इन्फ्लेशन का कारण वही सरकार का गवर्नेंस मॉडल है, तो टैक्स देना बंद करो। तीन दिन, तीन और पांच अक्टूबर चौहत्तर को उन्होंने बंद किया। चार नवंबर चौहत्तर को जयप्रकाश बाबू ने पटना के गलियों में प्रदर्शन शुरू किया। और देखिए पुलिस की बर्बरता कि जयप्रकाश नारायण के स्टेचर को व्यक्ति को पुलिस ने डंडा मारा, उनके दो रिब्स तोड़ दिए। मैं पहले आपको बताना चाहता हूं, थोड़ा सा डाइग्रेस करूंगा ओमकार जी, कि जयप्रकाश बाबू का जयप्रकाश बाबू का क्या कद था वो मैं बताऊंगा, क्योंकि मैं बिहार का हूं।
जी जी।
मैंने पटना में पढ़ाई किया before I join Sainik school Tilaiya, Patna में पढ़ा हूं, पटना कॉलेजिएट में। तो मैं जानता हूं पटना का, बिहार का कौन बच्चा नहीं, कौन महिला, कौन स्टूडेंट लीडर नहीं, कौन जुडिशरी नहीं जो बाबू जयप्रकाश नारायण के ऑनेस्टी पे को नहीं जानता है। कदम कुआं में एक टूटे हुए खाट पे वो सोते थे। चंद्रशेखर जी ऐसे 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 दिग्गज नेता, अडवाणी जी, वाजपेयी जी, पता नहीं हिंदुस्तान के हुज एंड हु आके एक ढनबलाते हुए कुर्सी पे बैठते थे और गौरवपूर्ण महसूस करते थे कि हमको जयप्रकाश बाबू ने बैठने का मौका दिया। कोई सोफा नहीं था इतना स्टाइल का उनके घर में, इस गरीबी में रहते थे। वो व्यक्ति जो नेहरू ने चालाकी से जब सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को पीएम के रेस से हटाया तो नेक्स्ट कंटेंडर थे जयप्रकाश नारायण जी। और गांधी जी ने जयप्रकाश बाबू को बोला कि आप बड़े भाई हो, छोटे भाई के लिए गद्दी छोड़ दो।
किस तरह से इन दोनों को साइडलाइन साइडलाइन किया गया, ब्रिटिश इंटेलिजेंस एम आई फाइव का क्या रोल था, मोतीलाल नेहरू का क्या रोल था, किस तरह से एडविना ने ये मैनिपुलेट किया सब चीज, उसका अलग चर्चा का विषय है। लेकिन सवाल है कि जो जिस आदमी का कद इतना है, जो इतना निष्ठावान है, ऑनेस्ट है, बिहार का एक एक बच्चा उसको उनको ईश्वर मानता था, ऑनेस्टी के वो एक प्रतीक थे, टूटा हुआ खाट जी, जिस आदमी की क्षमता थी कि वो इंदिरा गांधी ऐसे व्यक्तित्व को उठा के फेंक दिया पावर से, वो टूटे हुए खाट पे बैठ, और कुर्सी डोलती रहती थी जब चंद्रशेखर बाबू ये सब आके बैठते थे। तो चंद्रशेखर ऐसे दिग्गज नेता, आडवाणी जी, वाजपेयी जी, मधुली मैं, सब आके उसी खटारा कुर्सी पे बैठते थे। और उसको आपने, उन्होंने आपने उनके चरित्र पे और ऑनेस्टी पे प्रश्न चिन्ह उठा दिया, और आप पुलिस से लाठीचार्ज करवाते हो बाबू जयप्रकाश नारायण पे। मतलब क्या नेहरू यदि डरता था किसी से तो बाबू जयप्रकाश नारायण से डरता था, क्योंकि वो जानता था बाबू जयप्रकाश नारायण का की जो क्षमता। अब आते हैं कि 4 नवंबर 74 के बाद जो इंपॉर्टेंट इवेंट है वो है इलाहाबाद हाई कोर्ट का जजमेंट इंदिरा के खिलाफ 12 जून 75 को। ये डेट बहुत महत्वपूर्ण है ओमकार जी। 12 जून 75 को जगमोहन लाल सिन्हा जी ने, जस्टिस इलाहाबाद हाई कोर्ट ने, मुझे सब पता है किस तरह से उन पर दबाव डाला गया
जी जी।
चीफ जस्टिस के द्वारा, दिल्ली से इंफॉर्म, और एक महीना तक मैं बता रहा हूं सब टाइपिंग उनके घर में होता था, और लास्ट सेवन डेज में जो फैसला टाइप हो रहा था, उन्होंने कहा था जो टाइपिस्ट को, तुम घर नहीं जाओगे, यहीं खाओगे मेरे साथ, मेरे साथ बगल में सोओगे, कहीं नहीं जाओगे। उनको पता था गोपनीयता रखनी है, नहीं तो हंगामा होगा। मुझे बहुत गर्व होता है इस देश में कि ऐसे ऐसे जजेस हमारे हैं जो इंदिरा गांधी को चुनौती दे दिए और गोपनीयता के साथ अपना पूरा जजमेंट नोट टाइप करवाया। एक छोटा सा लीक हो जाता, जगमोहन लाल जी से का कुछ भी हो सकता था, हत्या तक हो सकती थी, मैं बता रहा हूं। और जब फैसला सुनाया तो हंगामा हो गया इस देश में। और वो तो इतिहास है कि इंदिरा गांधी ने किस तरह से संविधान, मतलब संविधान को बदला, किस तरह से जजमेंट को पलट दिया। तो अब आते हैं इमरजेंसी पे। फखरुद्दीन फखरुद्दीन अली अहमद जो राष्ट्रपति थे, इंदिरा गांधी बाई हैंड वो कागज लेके गई।
यस।
क्या ये प्रोटोकॉल, क्या ये प्रोटोकॉल है? क्या देश का प्रधानमंत्री बाई हैंड लेके जाता है? क्या देश का प्रधानमंत्री एक रनर है, एक प्यून है कि बाई हैंड लेके जाता है?
मैक्सिमम एक सेक्रेटरी जा सकता था, ज्वाइंट सेक्रेटरी जा सकता था। वाई इंदिरा गांधी? और आर्टिकल, संविधान के आर्टिकल तीन सौ बावन के तहत ये इमरजेंसी नाइट ऑफ twenty fifth, twenty six जून उन्नीस सौ पचहत्तर साइन हुआ और डिक्लेयर किया गया। और घोषणा प्रेसिडेंट ने नहीं की, फखरुद्दीन अली अहमद ने नहीं की, इंदिरा ने की। अब इंदिरा ने तीन ग्राउंड साइट किए, उदाहरण दिया क्यों इमरजेंसी लगाया गया। पहला कि हिंदुस्तान की सुरक्षा और प्रजातंत्र खतरे में है। वाह रे इंदिरा वाह, प्रजातंत्र खतरे में है। बाबू जयप्रकाश नारायण से प्रजातंत्र खतरे में है, जिन्होंने प्रधानमंत्री की, गांधी जी के कहने पे प्रधानमंत्री का की कुर्सी को ठुकरा दिया, उस आदमी पे बोलो उनके, उनके कारण खतरे में है। और दूसरा जो मैं पॉइंट बोलूंगा तो आप हंसिएगा कि रैपिड आर्थिक डेवलपमेंट के लिए ये जरूरी है और गरीबों को अनप्रिविलेज के उत्थान के लिए जरूरी है इमरजेंसी लगाना। वाह रे इंदिरा वाह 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 वाह। <laughs> ये रैपिड डेवलपमेंट के लिए आप इमरजेंसी लगा रहे हो। उसके बाद विदेशी ताकतों को यह संदेश देना और हिंदुस्तान के अंदर कुछ ताकतों को यह संदेश देना कि हिंदुस्तान को उनके अनुसार, इंदिरा गांधी के अनुसार, कि हिंदुस्तान को डिस्टेबलाइज करना और कमजोर करने की जो सोच है उसको टॉलरेट नहीं किया जाएगा। ये तीन कारण दिया इंदिरा ने। अब आते हैं हम कि कंसिक्वेंसेस ऑफ इमरजेंसी क्या हुआ।
जी, जी, जी।
तो कंसिक्वेंस, कंसिक्वेंसेस में ऐसा है ओंकार जी कि क्या-क्या चीज इंदिरा ने इंपोज किया। स्ट्राइक्स को बैन किया, अपोजि-, अपोजिशन के लीडर्स को अरेस्ट किया, जेल में डाला, और किनको किनको डाला? बाबू जयप्रकाश नारायण, मोरारजी देसाई, आचार्य कृपलानी, वाजपेयी जी, आडवाणी जी, चरण सिंह, जॉर्ज फर्नांडिस, राजनारायण, देवीलाल, बी एस शेखावत, ज्योति बसु, अरुण जेटली, नंबूदरीपाद, देवेगौड़ा, प्रकाश बादल, लालू यादव, मुलायम, करुणानिधि, एम के स्टालिन, नानाजी देशमुख, बीजू पटनायक, मधु लिमये, कर्पूरी ठाकुर। कहा जाता है कि एक लाख ग्यारह हजार लोगों को अरेस्ट किया गया।
बिल्कुल।
और, और स्पीच, फ्रीडम ऑफ स्पीच खत्म, फ्रीडम ऑफ प्रेस खत्म, प्रोटेस्ट स्ट्राइक खत्म, पब्लिक एजिटेशन खत्म, और संभान, संवैधानिक जो राइट्स है, बचा क्या, बचा क्या? ओंकार जी, जिस, जिस तरह से अब ये कांग्रेस डिक्टेटरशिप कर रहे हैं, क्या इनमें से एक भी पॉइंट मोदी जी ने किया है? मैं ये सवाल पूछना चाहता हूं। डिक्टेटर कौन है? कौन है डिक्टेटर? 21 महीने का इमरजेंसी था ओंकार जी, और इंदिरा का मुख्य उद्देश्य था, वो जयप्रकाश नारायण से इतनी डरती थी, इतनी डरती थी, जब उनके पिताजी डरते थे तो इंदिरा क्या है, पिताजी डरते थे, खौफ खाते थे। इसीलिए तो गांधी जी को बोले जे जयप्रकाश नारायण बाबू को रोकिए, और वो इमोशनल कार्ड खेल गए, तुम बड़े भाई हो, छोटे भाई के लिए गद्दी छोड़ दो। हिंदुइज्म में ऐसे होता है क्या? बड़ा भाई राजा होता है कि छोटा भाई राजा होता है? दूसरी बात जो मैं बोलने जा रहा हूं, एक बहुत बड़ी बात बोलने जा रहा हूं। इंदिरा ने देखा कि समस्या बिगड़ सकती है, तो उस समय के थल सेना अध्यक्ष जनरल रैना को से बातचीत की कि आप टेक ओवर कीजिए, आर्मी टेक ओवर कीजिए पूरे देश का हुकूमत। और मुझे गर्व है कि जनरल रैना ने कहा, मैडम पॉलिटिक्स आपका डोमेन है, हम लोग अपोलिटिकल आर्मी हैं, हम देश के पॉलिटिक्स में नहीं घुसेंगे, ये आपकी समस्या है, आप सलटाइए, हमारा काम है बॉर्डर को सुरक्षित रखना, बस। आंतरिक व्यवस्था यस, बट अपने लोगों पे हम तबाही नहीं करेंगे, नहीं, कतई नहीं। आप अपना समस्या अपना हल कीजिए। ये है आर्मी। तो जो लोग यहाँ बालाकोट पे स्ट्राइक करते हैं और ये भय से हमेशा कांपते रहते हैं कि आर्मी टेक ओवर हो सकता है, आर्मी ने तो अपना चाल चरित्र दिखा दिया 1971 में, दिखा दिया, सो 1975 में दिखा दिया कि हम सत्ता के भूखे नहीं हैं, हमको सत्ता नहीं चाहिए, हम भारत माता की सेवा के लिए जन्म लिए हैं और वही हमारा रोल है, वही हम करेंगे। और इंदिरा ने इमरजेंसी को जस्टिफाई किया था। तो सवाल ये पैदा होता है कि देखिए आप किस तरह से इमरजेंसी का सत्ता के मोह में किस हद तक इंदिरा गांधी गिरी, ओमकार जी, ये ये सामने दिखता है। और कांग्रेस वाले बड़ी बड़ी बातें करते हैं, उनको मेरे इस, इन प्रश्नों का उत्तर देना पड़ेगा। हाँ ओमकार जी,
मैं ऐसे दर्शकों को कुछ जानकारी दे दूं जो इस तरह के आंकड़ों में भरोसा करते हैं या जानना चाहते हैं। 1971 का जो लोकसभा चुनाव हुआ था पांचवी लोकसभा के लिए, कांग्रेस को तीन सौ बावन सीटें मिली थी 43% वोट शेयर के साथ।
सीपीआईएम दूसरी बड़ी पार्टी थी और उसको केवल 25 सीटें मिली थी, पाँच दशमलव एक दो प्रतिशत के वोट शेयर के साथ। सीपीआई को 23 सीटें मिली थी और जनसंघ, जो आजकल भारतीय जनता पार्टी के नाम से जाना जाता है, उसको 22 सीटें मिली थी 7.35 परसेंट वोट शेयर के साथ। और उस समय कामराज के की भी एक पार्टी थी, इंडियन नेशनल कांग्रेस ओ करके, उसको 16 सीटें मिली थी। एक जानकारी मैं आपको और दे दूं, रायबरेली से उस समय इंदिरा गांधी एक लाख से ज़्यादा मतों के अंतर से जीती थी। इनको कुल मिलाकर के एक लाख तिरासी हजार तीन सौ नौ वोट मिले थे और जो एसएसपी के थे राजनारायण, उनको इकहत्तर हजार चार सौ निन्यानवे वोट मिले थे। अब मैं ये भी जानकारी अपने दर्शकों को देता चलूं कि एक्चुअल में वो कौन से दो आरोप थे जो इंदिरा गांधी पर मुकदमा चलने के बाद सिद्ध हुए थे और जिनमें जगमोहन लाल सिन्हा साहब ने उनको दोषी करार दिया था। ये बहुत महत्वपूर्ण जानकारी है बहुत सारे दर्शकों के लिए। जस्टिस सिन्हा ने दो आरोपों में इंदिरा गांधी के निर्वाचन को, इंदिरा गांधी को दोषी करार दिया था। पहला दोष ये था कि उन्होंने प्रधानमंत्री सचिवालय में officer on special duty Yashpal Kapoor का इस्तेमाल चुनाव में अपनी जीत को सुनिश्चित करने के लिए किया था। नंबर दो, इंदिरा गांधी ने जिन मंचों से चुनावी रैलियों को संबोधित किया था उन्हें बनाने के लिए उत्तर प्रदेश के सरकार के अधिकारियों की मदद ली गई थी। उन अधिकारियों ने ही लाउड स्पीकर और बिजली वगैरह का बंदोबस्त किया था। ये दो गंभीर आरोप उन पर लगे थे जिसकी वजह से उनका निर्वाचन रद्द किया गया और अगले छह साल के लिए किसी भी तरह का चुनाव लड़ने पर पाबंदी लगा दी। सिन्हा साहब, इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी इसलिए लगाई कि वो किसी और को प्रधानमंत्री नहीं बनने देना चाहती थी, खुद ही प्रधानमंत्री बने रहना चाहती थी। नंबर दो, ये सोनिया गांधी, राहुल गांधी, कांग्रेस के दूसरे लीडर बात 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 बेबात कहते हैं कि मोदी सरकार ने लोकतंत्र की हत्या कर दी। लोकतंत्र की हत्या किसने की थी? मोदी सरकार ने तो आज तक एक भी ऐसा कदम नहीं उठाया जो हमारे डेमोक्रेसी को किसी भी तरीके से ओवररूल्ड करता हो। कभी भी अदालत के फैसले को भी इन्होंने अनदेखा नहीं किया, जबकि ये तो इलाहाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस का निर्णय था जिसको इंदिरा गांधी ने एक तरीके से कूड़ेदान में डाल दिया और खुद प्रधानमंत्री बने रहने के लिए देश पर इमरजेंसी थोप दी।
ओमकार जी, इसके पहले कि मैं आपका प्रश्न का उत्तर दूँ, एक चीज मैं कहना भूल गया कि मैं बहुत आहत हूं कि जिस तरह से बाबू जयप्रकाश नारायण जी के साथ ट्रीटमेंट किया गया जब वो कस्टडी में थे, और मुझे याद है कि उस समय के रक्षा मंत्री बंसीलाल ने कहा था, मैडम इशारा दीजिए, हम निपटा देंगे जयप्रकाश नारायण जी को। यह सच है। और जयप्रकाश नारायण जी का जो किडनी फेलियर हुआ उसके लिए पूरी तरह से बंसीलाल और इंदिरा गांधी रिस्पॉन्सिबल है। इंदिरा गांधी उनके डेथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है, यह सच है। ये इस, इस नीचे स्तर तक ये लोग जाते हैं और बकवास करते हैं प्रजातंत्र का। कहां था प्रजातंत्र जब सरदार वल्लभ भाई पटेल को चौदह वोट मिले थे और नेहरू के एक भी नहीं? कहां था प्रजातंत्र? कहां था प्रजातंत्र? कहां ये देश में प्रजातंत्र है कि राजतंत्र है? क्योंकि नेहरू परिवार है तो इनकी बर्थ राइट है गद्दी में, प्रधानमंत्री के गद्दी में बैठने के लिए। जब इंदिरा गांधी की हत्या हुई तो राजीव गांधी कैसे बन गया प्रधानमंत्री? राजा रानी का पुत्र तो वही बनेगा प्रधानमंत्री। ये क्या प्रजातंत्र है क्या? प्रजातंत्र ने राजीव गांधी को सेलेक्ट किया था, प्रजा प्रजा ने सेलेक्ट किया था इंदिरा को, यानी जैल सिंह दोषी है इस परिवारवाद को। क्या मैं तो ये तो बार बार ताज्जुब मुझे होता है, क्या विद इन कांग्रेस प्रजातंत्र है? सीडब्ल्यूसी आप लोग गठित नहीं कर पाते हो। प्रेसिडेंट ऑफ कांग्रेस जो है बाय नॉमिनेशन होता है, नाम का खाली पर्चा भरा जाता है, सब कुछ मैनिपुलेट होता है। मैनिपुलेट नहीं होता तो शशि थरूर जीत जाता। ये प्रजातंत्र की बात करते हैं। 75 के बाद प्रजा 75 का जो इमरजेंसी था वो प्रजातंत्र था। वाजपेयी दिग्गज, ऐसे दिग्गज लोग, बाबू जयप्रकाश नारायण दिग्गज ऐसे लोग तो आप अरेस्ट करके टॉर्चर करते हो और तब बड़ी बड़ी बातें करते हो। काहे का प्रजातंत्र? आप लोग सिर्फ और सिर्फ सत्ता में विश्वास करते हो। जब नेहरू प्रधानमंत्री थे तो पूरा फाइल प्रधानमंत्री के पास इंदिरा वाया इंदिरा गांधी क्यों जाता था? कौन सा प्रजातंत्र है ये? सोनिया गांधी जब नेशनल एडवाइजरी काउंसिल की बॉस बनी तो मनमोहन सिंह का सब फाइल उसके पास जाता था। किस कैपेसिटी में? क्या संविधान के का पोस्ट था वो? एक फॉरेन लेडी, इटालियन लेडी के पास के देश की गोपनीय फाइल्स उसके पास जा रही है अप्रूवल के लिए। Who is she? कौन है वो? आपने संविधान की धज्जी उड़ा दी और प्रजातंत्र की बात करते हो।
लाल बहादुर शास्त्री जी की मौत कैसे हुई मुझे पता है। जो कुक था जिसने जहर दिया उसको इंदिरा गांधी ने पेंशन क्यों दिया जब पाकिस्तान भागा तो? क्यों पेंशन दिया? सत्य क्या है इसमें? इंदिरा गांधी का क्या रोल है? मेरा इशारे इशारों में देश के आपके दर्शकों को समझना चाहिए मैं किस तरफ इशारा कर रहा हूं। क्यों पेंशन दिया? देश के प्रधानमंत्री के हत्यारे को आप पेंशन देती है? और कुक, मुस्लिम कुक पाकिस्तान क्यों भागा? हिंदुस्तान वापस क्यों नहीं आया? दूध में जहर किसने डाला? प्रजातंत्र की बात करते हैं ये लोग, शेमलेस पीपल। इनको सिर्फ सिर्फ सत्ता चाहिए, इनको डाइजेस्ट नहीं हो रहा है। ये चाय बेचने वाला प्रधानमंत्री बन गया है। और इसीलिए लश्कर तौबा का इशरत जहान को उन्होंने भेजा था गुजरात में कि खत्म, सल्टा दो मोदी जी को। प्रजातंत्र की बात करते हैं ये। जिस तरह से मैं नाम नहीं लेना चाहता हूं, जिस तरह के दिग्गज कांग्रेस के नेताओं की मृत्यु हुई है, कैसे मृत्यु हुई, इस पर तो डिटेल इंक्वायरी बनता है। पायलट जी की हत्या कैसे हुई? सवाल पैदा होता है कि ये लोग बड़ी बड़ी बात करते हैं प्रजातंत्र की, कोई प्रजातंत्र नहीं है। मेरा ख्याल है ओंकार जी, वक्त आ गया है कि मोदी जी एक कानून बनाए कि जिस किसी परिवार का एक व्यक्ति, या एमएलए हो, एमपी हो, मिनिस्टर हो या प्राइम मिनिस्टर हो, 200 साल तक उस परिवार का कोई व्यक्ति पॉलिटिक्स से एसोसिएट नहीं हो सकता है। इस हिंदुस्तान को ये राजतंत्र से मुक्ति दिलाने का यही तरीका है। कोई भी उसका बेटा, बहू, कोई नहीं रह सकता है, दूर का रिलेटिव कोई नहीं रह सकता, पूरा परिवार आउट ऑफ द पॉलिटिक्स। जिस देश में ओंकार जी बिजनेसमैन का प्रॉफिट कम है और पॉलिटिशियंस का इनकम ज्यादा है, वो देश कैसे आगे बढ़ेगा ओंकार जी? हमारे बिजनेसमैन मेहनत करते हैं, रिस्क करते हैं, इन्वेस्टमेंट लगाते हैं, पूरा टाइम पसीना बहाते हैं, इतना रिस्क लेते हैं, लॉस का डर रहता है। और पॉलिटिशियन, आप भी जानते हो ओंकार जी कि इस देश में जो कैसे कैसे लोग कहाँ जाते हैं, ब्राइट स्टूडेंट जाते हैं, डॉक्टर बनते हैं, इंजीनियर बनते हैं, वकील बनते हैं। हम लोग सेना में चले गए थे, और जो लोग कहीं नहीं, वो जात के आधार पे एमएलए बन जाते हैं, एमपी बन जाते हैं। और ब्यूटी है कि पॉलिटिक्स में आने के पहले उनका असेट क्या था और पॉलिटिक्स में आने के बाद क्या असेट है, इस पर भी तो पब्लिक डोमेन में ये सब डाटा आना चाहिए ना। नाम नहीं लूंगा मैं, जो लोग इस देश पे कांग्रेस के खिलाफ पॉलिटिक्स में आए, लालू यादव, नीतीश कुमार, आज उसी के साथ साठगांठ कर रहे हैं। आप लोग का क्या प्रिंसिपल्स है? क्या प्रिंसिपल्स है? क्या प्रिंसिपल्स है? ये बहुत दुख की बात है। तो नेहरू परिवार से प्रजातंत्र एक्सपेक्ट करना, ये तो <laughs> मेरा ख्याल है बहुत बहुत बड़ी बात है, ये संभव नहीं है। उनकी सिर्फ और सिर्फ सोच है, गद्दी में बैठो, हिंदुस्तान को लूटो, पैसा बनाओ, हिंदुस्तान कमजोर होता है। इंदिरा जब 1975 में इंदिरा ने कहा कि गरीबी हटाना है, बेरोजगारी हटाना है, आर्थिक उत्थान के लिए इमरजेंसी लगाना है, तो आपके पिताजी क्या कर रहे थे? 1975 के पहले आप क्या कर रही थी madam? What were you doing? दोष किसका है? ये ओमकार जी इस देश का दुर्भाग्य है कि लोग ये सब चूरन बेचते हैं पॉलिटिशियंस, कुछ लोग, कुछ पॉलिटिशियन है, हर एक को नहीं बोलता हूं, बहुत काबिल लोग भी हैं, ऐसी बात नहीं है, काबिल नहीं होता तो देश प्रगति नहीं करता है, बट मेजॉरिटी खाली अपने परिवार के लिए, अपने लिए धन इकट्ठा करना चाहते हैं, लूट लूट में विश्वास करते हैं, और उसमें नेहरू परिवार अग्रसर है, नंबर वन पार्टी है, बिना काबिलियत के। ये लोग प्रजातंत्र की बात करते हैं। आप विदेश में जाके हिंदुस्तान का क्या को बदनाम करते हो? ये प्रजातंत्र है? कौन सा प्रजातंत्र? आप घर की बात बाहर करोगे, पड़ोसी से डिस्कस करोगे, हस्बैंड वाइफ में लड़ाई हुआ तो आप क्या चाचा से डिस्कस करोगे कि पत्नी से लड़ाई हो गया? विचार में मतभेद हो सकता है ओंकार जी, आपके चार भाई हैं, चारों से आपका मत हो सकता नहीं मिले, बट घर की बात घर में। अडवाणी जी क्या बोले थे, वाजपेयी जी बाहर जाके क्या बोले थे? पाकिस्तान के आईएसआई के मुस्लिम्स के द्वारा आप मीटिंग ऑर्गेनाइज करते हो और प्रजातंत्र की बात करते हो। Shameless, shameless conduct Omkar ji. सत्ता के लिए लोग देश को कमजोर करते हैं। इनको कष्ट है कि देश बहुत मजबूत हो रहा है, इनको कष्ट है कि मोदी जी की बढ़ती हुई लोकप्रियता, आज पूरा विश्व उनके सामने घुटने टेक रहा है। कोई बोलता है बॉस, कोई बोलता है बाइडेन की ऑटोग्राफ ऑटोग्राफ दे दो। जिस तरह से उन्होंने अभी ज्वाइंट सेशन को एड्रेस किया है, तालियां पे तालियां, तालियां पे तालियां, कितनी बार उठ के लोगों ने क्लैपिंग किया है।
कितनी बार? और इमेजिन कीजिए ओंकार जी, कभी कभी तो मैं एकदम टेंशन में आ जाता हूँ कि कोई सोचता हूँ मान लीजिए फॉर ए मिनट, ऐसा होगा नहीं, बट फॉर मान लीजिए for a minute Rahul Gandhi prime minister बन जाता है और विदेश में कहीं उसको बुलाया जाता है कांग्रेस में स्पीच देने के लिए, वो तो बोल देगा इधर से डालूँगा कोई चीज और उधर से सोना निकाल निकाल दूँगा, आलू डालूँगा इधर से सोना निकालूँगा। हिंदुस्तान की इज्जत का तो फलूदा निकाल देगा वो, और प्रधानमंत्री बनना चाहता है। बाकी मैं पर्सनल अटैक नहीं करूँगा, बट वक्त आ गया है कि जो लोग हिंदुस्तान के नहीं हो सकते, खाली लूट के राजनीति में विश्वास करते हैं। कहाँ गया प्रजातंत्र जब चाइना के साथ 2008 में एमओयू साइन किया था? ये प्रजातंत्र है कि दुश्मन के साथ अपना एमओयू साइन करो और टेक्स्ट आज तक पब्लिक डोमेन में नहीं आया है। ये सब बात है। और ये नटशल में मैं कहूँगा 1975 का इमरजेंसी हिंदुस्तान के प्रजातंत्र के इतिहास में एक बहुत बड़ा कलंक है, काला दाग है, जिसको समय भी उसको धो नहीं सकता।
सिन्हा साहब, मैं अपने दर्शकों को यह भी बता दूँ कि 25 जून 1975 को ही इमरजेंसी क्यों लगाई गई, क्योंकि इसी दिन दिल्ली के रामलीला मैदान में जयप्रकाश नारायण की ह्यूज रैली हुई थी जिसमें एक लाख से ज़्यादा लोग शामिल हुए थे और जयप्रकाश नारायण ने वहां पर एक उद्घोष किया था, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है।
करेक्ट करेक्ट करेक्ट,
और उसी रात को जब वो गांधी शांति प्रतिष्ठान में मच्छरदानी लगा करके बनियान में सो रहे थे तो उनको पुलिस ने उठा लिया, गिरफ्तार कर लिया। और जैसा जनरल साहब ने सूची दी, अलग-अलग शहरों में उस समय देश के विपक्ष के शीर्ष नेता थे, उन सबको गिरफ्तार किया गया, उसी रात में गिरफ्तार किया गया और अलग-अलग जेलों में डाल दिया गया, किसी को गेस्ट हाउस में ही नज़रबंद कर दिया गया। सिन्हा साहब, आखिर में मैं ये जानना चाहता हूं कि 12 जून को इलाहाबाद हाई कोर्ट से फैसला आया और 25 जून तक यानी 13 दिन तक भी इंदिरा गांधी ने अपना पद नहीं छोड़ा, इस्तीफा नहीं दिया, नैतिकता नहीं दिखाई, नैतिकता नहीं दिखाई कि आपके अगेंस्ट कोई अगर फैसला आया है तो आप तुरंत अपने पद को छोड़ दें और अपनी जगह किसी कार्यकारी को ही बना दें जब तक आप परमानेंट प्रधानमंत्री ना बनाएं।
एकदम। एकदम
लेकिन इंदिरा गांधी ने ये नैतिकता नहीं दिखाई थी।
ये लोग मोदी सरकार पर अटैक करते हैं, पता नहीं किस मुंह से और कौन सा अनैतिक साहस है जो ये इन पर अटैक करते हैं, क्योंकि हमने देखा है इनको बदनाम करने के लिए, इनको मजबूर करने के लिए कैसे कैसे षड्यंत्र रचे गए हैं। तेरह महीने तक दिल्ली में कृषि कानूनों के खिलाफ आंदोलन चलवाया गया, जगह-जगह हिंसा करवाई गई। हमें नहीं भूलना चाहिए कि लाल किले पर 26 जनवरी को क्या हुआ था। हमें नहीं भूलना चाहिए कुंडली बॉर्डर पर पंजाब के एक 35 साल के नौजवान के अंग भंग कर दिए गए से थे, तलवारों से काट करके उसको बैरिकेड पर लटका दिया गया था। हमें नहीं भूलना चाहिए उसी दौरान और उसके बाद पंजाब में भी कुछ गुरुद्वारों में मासूम लोगों को की या तो हत्या की गई या उनके साथ बहुत गलत व्यवहार हुआ। यानी सुलगाने की कोशिश थी, खास तौर से मोदी सरकार और खुद प्रधानमंत्री मोदी के साथ। जो घटना हुई थी जब वो फिरोजपुर की रैली में जा रहे थे और एक पाकिस्तान की सरहद के 25-30 किलोमीटर के भीतर उनके काफिले को, उनकी गाड़ी को एक फ्लाई ओवर पर रुकने के लिए बाध्य कर दिया गया था 20-25 मिनट के लिए। तो इस तरह के षड्यंत्र रचे जाते हैं और अपने समय में आप तानाशाही दिखाते हैं और इनसे आप ये अपेक्षा करते हैं कि ये पूरी तरीके से लोकतांत्रिक बने रहें, जबकि ये लोकतांत्रिक हैं। इन्होंने तेरह महीने के उस आंदोलन को कुचलने की कोशिश नहीं की। जी।
पहली बात तो है कि आप तो जर्नलिज्म में इतने साल से हैं ओमकार जी, इंदिरा गांधी ने कितनी बार इलेक्टेड स्टेट गवर्नमेंट्स को डिसमिस किया?
बावन बार किया, बावन बार किया,
बावन बार। और मोदी जी ने कितने बार किया है? तो प्रजातंत्र का प्रजातंत्र में परफॉर्मेंस किसका बेटर है?
एक बार भी नहीं किया।
नैतिकता की बात करता हूं। एक छोटा सा उदाहरण दूंगा ओंकार जी। इंदिरा गांधी जानती थी कि वो दादागिरी तभी कर सकती है जुडिशरी जब सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस उनके पॉकेट में हो, तो वो फोन करती एन रे को। उस समय जो लाइकली सीजे बन सकते थे, CJI chief justice of India, उसमें एन रे चौथा पोजीशन पे थे, फोर्थ फोर्थ सीनियरिटी था उनका। इंदिरा गांधी एन रे को फोन करती हैं, खुद कोई पैसेंजर नहीं गया था, संदेशवाहक नहीं गया था, खुद फोन करती हैं। और कोई भी इस देश का व्यक्ति इंदिरा गांधी को आवाज को तो पहचानता ही है। इंदिरा गांधी ने कहा आप देश के चीफ जस्टिस बनना चाहते हैं तो स्वाभाविक स्वाभाविक है कोई आदमी हिल जाएगा। ऐसा मतलब सेंटेंस सुन के तो थर्टी सेकेंड्स उसको वो तो पजल हो जाएगा कि ये क्या हो गया है ये। लेकिन इंदिरा गांधी का तो आवाज पहचानता था।
तो जब वो हेस्टेट कर रहे थे तो इंदिरा गांधी ने कहा I give you two hours, मैं दो घंटा देती हूँ, आप फैसला लेके मेरे को बताइए। और आधे घंटे के अंदर एन रे ने कहा हाँ मैडम, मैं चीफ जस्टिस बनना चाहता हूँ, और एन रे चीफ जस्टिस बने। कहाँ गया नैतिकता? नेहरू परिवार हमको बताए ना, कहाँ गया नैतिकता, कहाँ गया प्रजातंत्र? ये लोग नैतिकता की बात करते हैं। चिदम्बरम ने किस तरह से प्रेशराइज किया था अंडर सेक्रेटरी को, हम भी जानते हैं। क्या क्या थ्रेट नहीं उस पर डाला गया। हिंदुस्तान के गवर्नेंस मॉडल में अंडर सेक्रेटरी बहुत बड़ा, बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट आदमी होता है। फर्स्ट नोट उसी का होता है, और जब वो नोट किसी तरह से लिखता है फाइल पे, तो अनटिल आपके पास जबरदस्त लॉजिक हो, आप ओवररूल नहीं कर सकते। ओवररूल का आपको रीजन देना पड़ेगा। चिदम्बरम ने ऑफिस में बुलाया अपने, और कोई उसके बिहाफ पे बात कर रहा था, जितना पैसा लेना है ले लो, नोट बदल दो, मोदी जी को दोषी ठहरा दो। लेकिन उस अंडर सेक्रेटरी का मैं की प्रशंसा करता हूं कि उन्होंने ऐसा नहीं होने दिया। और ये नैतिकता की बात करते हैं, काहे का नैतिकता? कोई नैतिकता नहीं। ये लोग रूथलेस आदमी है, सिर्फ इनका मकसद है प्रधानमंत्री पे बैठूं, देश को लूटूं, देश को कमजोर करूं। इसके लिए यदि दुश्मन से दोस्ती मिलाना है चलेगा, मनीष शंकर अय्यर पाकिस्तान जाएगा चलेगा, विदेश में जाके हिंदुस्तान को क्रिटिसाइज करेंगे चलेगा, ऑर्गेनाइज, ऑर्गेनाइज करेंगे अमेरिका, लंदन चलेगा। ये है क्या? ये मॉडल चलेगा क्या? मुझे तो कभी कभी ताज्जुब लगता है कि यहाँ के लोगों को दिखता नहीं है क्या ये परिवार ने देश का किस तरह से बेड़ा गर्क किया है। और फिर भी यदि एक आदमी भी जीतता है कांग्रेस का, इसका मतलब है इस देश में कहीं ना कहीं लोगों की सोच में कमी है, राष्ट्रीयता की सोच नहीं है। बहुत भयंकर दृश्य है ओंकार जी। खाली सेना की जिम्मेवारी नहीं है देश को सुरक्षित करना, सब, सब देशवासियों को जरूरत है। और मैं तो कहता हूं कि वक्त आ गया है। मैं एक छोटा सा उदाहरण दूंगा। जब अब्दुल कलाम जी जिंदा थे, उनके वोट का वेटेज फैक्टर वन। एक रिक्शा वाला जो दो हजार रुपया पे दो रम बॉटल पे बिक जाता है, उसका वेटेज फैक्टर वन। तो mathematically is mister Abdul Kalam equal to that rickshaw वाला, रिक्शा वाला ब्रेन? दोनों बर-, दोनों का ब्रेन बराबर है क्या? दोनों का वेटेज फैक्टर सेम होना चाहिए क्या? दोनों की सोच सेम हो सकती है क्या? दोनों राष्ट्रहित में जो उनका सोच है वो सेम हो सकता है क्या? तो कहीं ना कहीं कुछ तो कंडीशन डालना पड़ेगा ना। मैं एनडीए गया था तो हमारे लिए पुलिस वेरिफिकेशन हुआ। बिहार में एक पार्टी का बंदा लॉ मिनिस्टर बनता है और उसको अरेस्ट होना था रात शाम को। ये देश है, कैसे देश चलेगा, कैसे चलेगा?
रिफाइनमेंट खोजता है, वेटेज फैक्टर देने की ज़रूरत है। जो दो दो हज़ार पे एक रम बॉटल पर टक जाते हैं, क्या वो राष्ट्र हित में सोच सकते हैं? और कहीं कहीं तो लगता है कि हाँ वो भी दोषी नहीं है, क्योंकि गरीबी एक ऐसी चीज़ है जो भूखा है, ओंकार जी भूख बहुत बहुत बड़ा अभिशाप है, तो बिक जाते हैं बेचारे। वो इलेक्शन के लिए वेट करते हैं, चलो एक रम बॉटल तो मिला, दो हज़ार तो मिला, लेकिन देश का तो बहुत बराबर बर्बादी कर जाते हो, रॉन्ग कैंडिडेट्स को पास कर देते हैं। बहुत कुछ सुधार लाने की ज़रूरत है ओंकार जी, बहुत। और इस क्षेत्र में आप लोग का योगदान जो है बहुत महत्वपूर्ण है। आप देश को जागरूक करते हैं और सत्य सामने लाते हैं। कहीं ना कहीं तो लोग संदेश जाता है लोगों के पास और लोग थोड़ा थोड़ा जागरूकता तो हो रही है। भगवान करे आप ऐसे ही अच्छा काम करते रहें और राष्ट्र को जगाते रहें, क्योंकि भारत माता मज़बूत हो, सुरक्षित हो, हम विश्व के विश्व गुरु बने, ये मेरी सोच है।
बहुत बहुत धन्यवाद सिन्हा साहब। मैं अपने दर्शकों को प्रोग्राम ख़त्म करने से पहले बता दूँ, पहले मुगलों ने हम पर शासन किया, हमें गुलामों जैसी ज़िंदगी दी। इसके बाद पौने दो सौ, दो सौ साल तक ईस्ट इंडिया कंपनी और अंग्रेज़ों का राज रहा और उनकी सामंतशाही और तानाशाही चलती रही। 1947 में हम आज़ाद हुए, एक लोकतांत्रिक देश के रूप में हम लोगों ने अपनी यात्रा शुरू की। लेकिन सैंतालीस और 1975 बहुत कम समय के भीतर ही एक बार फिर कांग्रेस ने, इंदिरा गांधी ने, नेहरू की बेटी ने हम लोगों को गुलाम बनाने की कोशिश की थी। लेकिन कुछ है हमारे भीतर जो इन चीज़ों को बर्दाश्त नहीं करता है। कभी थोड़ा समय लग जाता है और कभी इस तरह की हरकतें करने वालों को अक्ल आ जाती है या कहीं से कोई संकेत मिलने के बाद उनको ये समझ में आता है कि हमारी बदनामी हो रही है। उस दौरान करीब डेढ़ लाख लोगों की गिरफ्तारी, अकारण जेल में ठूंस देना और मीसा के तहत बोलने पर पाबंदी, लिखने पर पाबंदी, मीडिया पर पाबंदी, फिल्मों पर पाबंदी, गायकों तक पर पाबंदी लगा दी गई थी। आप अंदाजा लगा सकते हैं कि वो जो काला अध्याय है, काला पीरियड है 21 महीने का, उसने हमें क्या-क्या सबक दिए हैं। हम यही अपेक्षा और दृढ़ विश्वास रखते हैं कि अब भारत में वो काले दिन कभी लौट करके वापस नहीं आएंगे और अगर कोई उनको लाने की कोशिश भी करेगा तो वो सफल नहीं हो पाएगा। सिन्हा साहब, बहुत बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए और बहुत महत्वपूर्ण विचार रखने के लिए। Thank you so much. नमस्कार।
भारत माता की जय हो।
भारत माता की।